Hi friends, cookwithNishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल pav bhaji की रेसिपी। ये बहुत ही इंस्टेंट बन के तैयार होती है और बहुत ही यम्मी होती है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने गैस पे पैन रख लिया है। यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल में ही हम डालेंगे थोड़ा सा बटर। फिर इसके बाद हम इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब यहाँ मैं इसमें ऐड करूँगी तीन चार टमाटर मैंने बारीक बारीक काट के लिया है उसे। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मटर। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च। फिर इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी यहाँ पे आलू और गोभी को मैंने अच्छी तरीके से बॉईल करके मैश कर लिया है। इसे हम इसमें ऐड करके इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसके बाद हम इसमें यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। पानी को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखेंगे ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, थोड़ा ही पानी ऐड करेंगे। फिर इसके बाद इसे मैं कवर करके अच्छी तरीके से बॉईल होने के लिए छोड़ दूँगी कम से कम छः से सात मिनट के लिए। छः से सात मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए जो हमारी वेजीज यानी कि जो सब्जी वो अच्छी तरीके से पक गई है। अब इसे मैं एक मैशर की मदद से अच्छी तरीके से मैश कर लूँगी। तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मैश कर लिया है। अब यहाँ पे मैं इसमें ले रही हूँ वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून मिर्च पाउडर और यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा स्पून पाव भाजी मसाला, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी और थोड़ी सी हरी धनिया। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो देखिए ये कितनी अच्छी लग रही है और कितना अच्छा कलर इसका आ गया है। अब इसके बाद हम बीच में थोड़ा सा गैप करेंगे और इसमें मैं यहाँ पे डालूँगी बटर। बटर के बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मिर्च पाउडर। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा फ्रूट कलर। ये आपको पसंद हो तो डालिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कस्तूरी मेथी और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। ज़्यादा नहीं, सिर्फ हल्का नमक हम इसमें ऐड करेंगे। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे बारीक कटा हुआ ऑनियन यूज़ कर रही हूँ, यानी कि प्याज। मैंने इसे बारीक बारीक काट लिया है।
अब इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी हरी धनिया। अब इसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ अदरक, लहसुन का पेस्ट, इसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे इसमें नींबू का रस। अगर आपको पसंद हो तो डालिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट बहुत ही बेहतरीन आता है। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इसका कलर कितना बेहतरीन आया और कितना अच्छा लग रहा है। यहाँ पे मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और मैशर की मदद से इसे हम अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे। तो देखिए अब इसे मैं कवर करके तीन से चार मिनट अच्छी तरीके से पकने के लिए छोड़ दूँगी। तीन से चार मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए जो हमारी पाव भाजी है वो एकदम परफेक्ट तैयार हो गई है सर्व करने के लिए। तो यहाँ पे मैं इसमें थोड़ी सी हरी धनिया ऐड करूँगी और इसे हम सर्व करने के लिए ले चलते हैं। फिर मैं एक पैन रखूँगी, इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा बटर डालूँगी और इसे अच्छी तरीके से पूरे तावे पे या पैन पे हम फैला लेंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला लिया है। तो देखिए ये अच्छी से मिक्स हो चुका है और अच्छे से तावे पे फैल चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ थोड़ी सी मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हरी धनिया और हम यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा कस्तूरी मेथी। अब इस तीनों इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरीके से मिक्स करके तवे पे अच्छे से फैला देंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है पाव। पाव को मैंने बीच में से कट कर लिया है। अब इसे हम इस तरीके से सेक लेंगे। हम इसे उलट पलट के भी अच्छे से सेक लेंगे। तो देखिए जो हमारा पाव है वो भी एकदम सिक के तैयार है। अब इसे हम सर्व करने के लिए ले चलते हैं। तो देखिए हमारी पाव भाजी एकदम मार्केट के जैसी एकदम तैयार हो गई है। आप इसे इजीली इंस्टेंटली बना के एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसिपी के साथ। बाय।